कुवैत में आए थे गाड़ी चलाने, यहाँ पे आके झाड़ू पकड़ा दिया, सफाई करो भाई।
सऊदी अरब में हैदराबादी रेस्टोरेंट का बहुत डिमांड है भाई और ऊपर से गसीम में एक भी नहीं थी तो इंशाल्लाह।
अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की वायरल न्यूज़ और सऊदी अरब की ज़रूरी न्यूज़। तो पूरा वीडियो देखिएगा लास्ट तक ताकि आपको पूरी न्यूज़ मालूम हो जाए। हाँ, अगर आप सऊदी में रहते हैं, टिकटॉक या यूट्यूब चलाते हैं, इसके लिए स्पेशल न्यूज़ आई है आप सबके लिए। फेसबुक भी चलाते हैं तो आपके लिए न्यूज़ है, तो वीडियो को लास्ट तक देखना ज़रूर, क्योंकि फ़ाइन आ जाएगा आपके ऊपर। तो चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं हमारी वीडियो तो प्लीज़ शेयर कीजिएगा। कुछ पूछना तो आप कमेंट कर सकते हैं। फाइनली हम साढ़े चार लाख सब्सक्राइबर क्रॉस कर गए हैं। दिल से शुक्रिया आप सबका और सपोर्ट करने के लिए लव you बहुत सारा, thank you so much आप सबका। ठीक है, तो न्यूज़ जानते हैं। मैं आपको वायरल न्यूज़ में मैं दो वीडियो शेयर करना चाहूँगा। पहले ये वीडियो देखिए, वैसे आपने स्टार्टिंग में देखा है। इस वीडियो में ये भाई क्या बोल रहे हैं सुनिए।
कुवैत में आए थे गाड़ी चलाने, यहाँ पे आके झाड़ू पकड़ा दिया, सफाई करो भाई।
ये भाई साहब कुवैत में आए ड्राइविंग के काम में, गाड़ी चलाने के काम में, और इनको यहाँ पे झाड़ू पकड़ा दिया गया है और बोल रहे कि मेरी ज़िंदगी बर्बाद हो गई है यहाँ पे आके। तो देखो, जो भी हाउस ड्राइवर के काम में आते हो तो लगभग लगभग ड्राइवर को हर चीज़ करना पड़ता है, हर चीज़ का सेक्रीफाइस ड्राइवर ही करेगा और ड्राइवर की नौकरी में ये सब शामिल है, क्योंकि कफील बोलता है। लेकिन जब आप इंडिया से जाते हो तो सिर्फ क्या बोला जाता है, हाँ ड्राइवर के काम में जा रहे हो, अरे बस मैडम को पहुँचाना, बच्चों को स्कूल पहुँचाना है, बस इतना ही काम है। लेकिन एक काम नहीं, पचास काम नहीं, हज़ार काम होते हैं ड्राइवर की नौकरी में, बहुत सारे काम हैं। आप कुवैत में आओ, सऊदी में आओ, दुबई में आओ, कहीं भी आओ, तो ये आपको करना ही पड़ेगा और इसमें कोई शक नहीं है कि ये नहीं करना पड़ेगा। ऐसे आपको पता है, अगर आप आवाज़ उठाओगे तो आपको काम से निकाल देंगे, आपका लगा लगाया रोजी है, अब वो हटना छोड़ना पड़ेगा। अब हाँ, हफ्ते में एक आध दिन कहीं यूज़ कर ली, झाड़ू वाड़ू मार दी तो अलग बात है। देखो, मैं भी सऊदी में था यार, मैं भी काम करता था तो मैं भी झाड़ू मारता था। मेरी वीडियो भी मेरे व्लॉग वाले चैनल पे है, आप देख सकते हो जाके प्रॉपर तरीके से। गाड़ी धोना, झाड़ू वाड़े आपके आसपास में रूम के बाहर झाड़ू नहीं मारोगे, ठीक है। लेकिन हाँ, कफील लोग करवाते हैं काम यार, क्या करें, करना पड़ता है। मैंने भी किया है और लगभग लगभग सब लोग करते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी बताते हैं, वो भी करते हैं, ज़रूरी नहीं है। हंड्रेड में पाँच परसेंट भी अगर ऐसे हमारे भाई होंगे ना जो ये मतलब झाड़ू का साफ़ सुथरा काम, पेड़ में पानी पटाना नहीं करते होंगे, ऐसा नहीं है, करते ही करते हैं। दो परसेंट कुछ होंगे तो नहीं करते होंगे, जो तनाजुल वगैरह लेकर के हों या कोई कफाला लेके हो तो वो नहीं करता हो, लेकिन ड्राइवर तो काम करता ही करता है। लेकिन क्या किया जाए। अब अगली वीडियो मैं आपको यहाँ पे शेयर करता हूँ, ये वीडियो पूरा देखिए, फिर मैं आपसे बात करता हूँ।
सऊदी अरब में हैदराबादी रेस्टोरेंट का बहुत डिमांड है भाई और ऊपर से गसीम में एक भी नहीं थी तो इंशाल्लाह ये आज ओपनिंग हुई है सना हैदराबादी रेस्टोरेंट।
तो देखा आपने, ये भाई प्रचार कर रहे हैं एक होटल का कि इसका हैदराबाद की बिरयानी हमें यहाँ मिली, कम से कम अच्छा बिरयानी मिला है, बहुत अच्छी बात है, पहले नहीं मिलता था।
तो उम्मीद।
तो आप सबको बता दूं, अब स्पेशल न्यूज़ ये आई है कि अगर आप टिकटॉक चलाते हैं, यूट्यूब चलाते हैं, फेसबुक चलाते हैं, तो इससे रिलेटेड बहुत बड़ी न्यूज़ है। अब मैं आपको सीधा न्यूज़ पे लेके जाता हूँ। आप देख सकते हैं न्यूज़ सोशल मीडिया पर विज्ञापन अभियान, ऑनलाइन ट्रेंडिंग कानूनों के उल्लंघन पर जुर्माना है। ऑनलाइन ट्रेंडिंग भी आप नहीं कर सकते हैं, कोई सोशल मीडिया पे प्रचार नहीं कर सकते हैं, कोई भी ट्रेंडिंग वाला बिजनेस है वो आप नहीं कर सकेंगे, ये बता रहे हैं। प्लस ये ध्यान से देख लीजिए, ये पूरा बताया गया है। अगर आपने सोशल मीडिया में स्नैपचैट, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टिकटॉक कानून के ख़िलाफ़ अगर कोई भी विज्ञापन या कोई प्रमोशन किसी का किया तो इस पे आपको जुर्माना लगाया जाएगा। फ़िलहाल ऑनलाइन ट्रेंडिंग कानून का बहुत सारे लोगों ने उल्लंघन किया है, 24 लोगों को पकड़ा गया है, जुर्माना लगाया गया है। इसमें 14 महिलाएं शामिल हैं। खाना पीना खा के प्रचार कर देती हैं कि हम इस रेस्टोरेंट में आए थे, इस रेस्टोरेंट में अच्छा खाना मिला। तो नोटिस कीजिएगा गवर्नमेंट ने क्या न्यूज़ दिया है। तो आज है 1 अक्टूबर, जो आप न्यूज़ देख रहे हैं, वीडियो में बना रहा हूँ। तो गवर्नमेंट की तरफ से देखो, general commission for audio visual media की तरफ से गवर्नमेंट ऑफिशियल बोला गया है, किसी भी ब्रांड की पब्लिसिटी बगैर लाइसेंस के करने पर पाबंदी होगी। सोशल मीडिया पर एडवर्टीजमेंट करने के लिए पहले किसी एडवर्टीजमेंट एजेंसी के साथ रजिस्टर होना होगा, उसके बाद आप लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होगा। आपके लिए ही न्यूज़, ध्यान से सुनिए। सोशल मीडिया पर एडवर्टीजमेंट के, के कानून में ये भी बताया गया है कि किसी भी रेस्टोरेंट, कैफ़े या कोई भी स्टोर की वीडियो शेयर करने के लिए लाइसेंस की ज़रूरत होगी। इसके बाद सऊदी के बाहर से भी अगर कोई एडवर्टीज़मेंट किसी कंपनी का, किसी भी चीज़ का कोई वीडियो बनाता है तो कंपनी को भी जुर्माना होगा। मतलब मान लो अगर मैं इंडिया बैठा हूँ, मेरे को अगर कोई बैंक वाले बोलते हैं वीडियो बना दो बैंक, बैंक से रिलेटेड या किसी भी कंपनी से रिलेटेड, किसी भी शोरूम से रिलेटेड अगर मैं बना देता हूँ, सऊदी में नहीं होने के बावजूद मैं इंडिया से बना देता हूँ या किसी भी देश से बना देता हूँ या प्रचार कर देता हूँ, तो जिस कंपनी का मैं प्रचार करूंगा उस कंपनी को जुर्माना आएगा। प्लस जो एप्लीकेशन बताए गए हैं Twitter, YouTube, Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok, ये सारे एप्लीकेशन हैं मेरे भाई। ध्यान रहे आप सब खाना खाने के टाइम पे, मैंने अभी आपको क्या शेयर किया वीडियो में, खाना वाला वीडियो शेयर किया ना, तो बहुत सारे लोग हैं जो खाना खाते हैं, वीडियो बनाते हैं, मॉल जाते हैं, वीडियो बना लेते हैं, टिकटॉक पे शेयर करते हैं, यहाँ ऑफर लगा है, वहाँ ऑफर लगा है, तो इस पे कानूनी शिकंजा लगाया गया है। बहुत सारे टिकटॉकर हमारे केरला के हैं, इंडिया के हैं, यूपी के हैं, बिहार के हैं, सब लोग छाए हुए हैं। दुबई की देखा देखी मत घूमिए आप लोग, वरना आप पे जुर्माना लगेगा मेरे भाई। प्लीज़ होशियार रहिएगा। टिकटॉक, यूट्यूब, फेसबुक वाले कोई भी मोबाइल यहाँ से लो, यहाँ से सस्ता मोबाइल मिलता है, वहाँ से ये लो, कोई भी किसी तरीके का वीडियो मत बनाना, वरना कानूनन जुर्म आपके ऊपर होगा मेरे भाई। प्लीज़ ध्यान रखिएगा, वरना प्रॉब्लम में आ जाएंगे।
अगली न्यूज़ है, अगर कोई विदेशी आदमी अगर एप्सर अकाउंट में मोबाइल नंबर अगर चेंज करना चाहे तो कर सकता है क्या? जी हाँ, आप कर सकते हो ईजिली। आप किसी भी मॉल में या किसी भी बड़े शॉप में जाओ या jawazat में जाओ तो ऐसा मशीन होता है, वहाँ पे जाके आप अपडेट कर सकते हैं ईजिली, कोई दिक्कत नहीं है। आपको फिंगरप्रिंट देना होगा, इसके बाद आप कर सकते हैं। अगली न्यूज़ ये है कि सऊदी अरब में आपको पता है अच्छे से कि अगर कोई आप नौकरी करते हैं तो वो भी गवर्नमेंट को पता होता है, सऊदी को पता होता है। अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो सऊदी को मालूम होना चाहिए। लेकिन व्यापार करते हुए अगर आप व्यापारी मतलब व्यापारी आप कर रहे हैं, आप कोई दुकान खोल के बैठे हैं, कोई काम कर रहे हैं और आप उसको कंपनी या कफील से शेयर नहीं करते हैं, गवर्नमेंट को शेयर नहीं करते हैं, तो ऐसे लोगों को, तीन लोगों को पकड़ा गया है, उनको तीन लाख अस्सी हज़ार रियाल का जुर्माना देना पड़ा है अपने खर्चों पर। तीनों आदमी को जो भी पकड़े गए हैं, अजनबी थे, उन तीनों लोगों को पकड़ा गया है, तीनों लोगों को जुर्माना लगाया गया। प्लस जो दुकान वो चला रहे थे उनका लाइसेंस भी रद्द किया गया है कि कभी भी उनको कोई भी तरीके का दुकान या कंपनी खोलने की इजाज़त नहीं होगी। ये है सऊदी अरब मेरे भाई। अगली न्यूज़, सऊदी अरब में एक बहुत वीडियो जो है ना वायरल हो रहा है। सऊदी अरब में आउटलेट फेस्टिवल खुला है रियाद के अंदर में, ध्यान से सुनिएगा, आप लोगों के बेनिफिट का है। तो ये फेस्टिवल बहुत ही अच्छा खुला है क्योंकि इसमें हर एक इंटरनेशनल ब्रांड के कपड़े, इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम से लेके हर एक चीज़, V V V I P, देखो वी आई पी से लेके V V I P ticket party app भी जर-, ज़रूरी है, इसके अंदर दिया गया है। प्लस इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, वो शाम के तीन बजे से लेके रात के एक बजे तक खुला रहेगा आपको और आप शॉपिंग कर सकते हैं। इसके रिगार्डिंग यहाँ पर मैं आपको वीडियो शेयर करता हूँ, जैसा कि आप देख सकते हैं, ये आप देख लीजिए, ये, अ, यहाँ पे देखिए, ये एक वीडियो शेयर किया गया है जिसमें बताया गया है, ये देखिए ये लेडीज़ है, ये तीनों आप जो वीडियो में देखेंगे, ये आपको मैं दिखाता हूँ, ये दोनों जो है आपको एक्टर है जो कि अरबिक फिल्म बनाती है, सऊदी में नहीं बनता, वो बाहर किसी और देश में, ओमान कतर में बनता है। ये भी एक्टर हैं, तीनों के तीनों एक्टर हैं, ये तीनों के दोनों के दोनों ये सऊदी नहीं है, तीनों में से कोई सऊदी नहीं है, ये लोग फिल्म एक्टर थे। इन्होंने आउटलेट प्रमोशन का ब्रांड का, ये देखो आउटलेट खुला है यहाँ पे, हर एक कंपनी का ब्रांड का कपड़ा का खुला है, यहाँ पे सत्तर परसेंट ज़्यादा डिस्काउंट्स है, तो आप भी जाके ले सकते हैं, बस यही बताया गया है। ध्यान रहे ये तीनों के तीनों सऊदी नहीं हैं, बाहर के गैर मुल्की हैं। अगली न्यूज़ है हमारे अजनबी लोगों के लिए ख़ास, क्योंकि हमारे अजनबी भाई पकड़े जाते हैं तो मुसीबत हमें आती है और हमें भी सो तो अफसोस होता है। देखो बारह हज़ार चार सौ छत्तीस लोगों को पकड़ा गया है इस पिछले हफ्ते में, और आपके सामने आप देख सकते हैं। हमारे भाई लोग यार प्लीज़ अपना अपना ख्याल रखिएगा, बहुत से लोग पकड़े जाते हैं यार, न्यूज़ नहीं आती है। ये थी कुछ न्यूज़ आपको शेयर किया हूँ। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब दो में याद रखिए, अपना ख्याल रखिएगा। और हाँ, टिकटॉक फेसबुक कहीं भी वीडियो बनाते होटल वोटल खाना वाना खाने का कुछ भी मॉल वॉल का तो मत बनाना, प्रॉब्लम हो जाएगा आपको।